स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लेकर आए हैं class 10th भूगोल का objective प्रश्न, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और आप लोग अब जुड़ जाइए क्योंकि आप लोगों को डेली वीडियो अब मिलने वाला है। तो इस चैनल पे आप लोग जल्द से जल्द जुड़िए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कंटिन्यू जो वीडियो चलने वाला है उस वीडियो आप लोगों को आप लोगों के पास पहुंचे। और मैं दावा करता हूं कि ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया गया है और इसको आप यदि वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देख लेते हैं तो आपको निश्चित है कि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। चलिए प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या एक लिखा है कि सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोगों को पता है तो कमेंट करके बताइए, नहीं पता है तो हम बता रहे हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तराखंड में सोपानी कृषि प्रचलित है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न लिखा है दो नंबर की सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चूना पत्थर। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन। तीन नंबर प्रश्न लिखा है कौन सा कौन भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है? तो भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य जो है कर्नाटक है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार। चार नंबर प्रश्न लिखा है कि किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है? किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है? तो उद्योगों की जननी किसको माना गया है? तो लोहा को माना गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पाँच। पाँच नंबर प्रश्न लिखा है कि कौन सी अधात्विक खनिज का उदाहरण है? ध्यान दीजिएगा, कौन पूछा क्या है कि अधात्विक खनिज का उदाहरण है। तो अधात्विक खनिज का उदाहरण कौन सा है इसका बताना है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा अभ्रक। अभ्रक राइट आंसर हो जाएगा। अभ्रक जो है अधात्विक खनिज का उदाहरण है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। तो सोना चांदी टीन जो है धात्विक खनिज है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छः। छः नंबर प्रश्न लिखा है भारत में लगभग कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? भारत में लगभग कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सौ। सौ प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, लेकिन बुक के अनुसार सौ से अधिक, बुक के अनुसार क्या दिया है, सौ से अधिक प्रकार के खनिज पाए जाते हैं भारत में। ठीक है, तो ऑप्शन के अनुसार आप लोग लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सेवन। सात नंबर प्रश्न लिखा है चरक का संबंध किस देश से था? तो चरक का संबंध किस देश से था? तो चरक का संबंध भारत से ही था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या आठ लिखा है कि भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना जो स्थित है ये डिगबोई में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नौ। नौ नंबर लिखा है कि मैंगनीज उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है?
मैग्नीज उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो विश्व स्तर की बात किया जाए तो भारत का जो है तीसरा स्थान है। सी राइट आंसर हो जाएगा, तृतीय। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दस। दस नंबर लिखा है एक मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्न में से कहाँ है? मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्न में से कहाँ है? तो इसका विस्तार जो है राजस्थान में है। बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर लिखा है कि इनमें से किस बंदरगाह से लोहे का निर्यात किया जाता है? किस बंदरगाह से लोहे का निर्यात किया जाता है? तो लोहे का निर्यात करने वाला बंदरगाह जो है विशाखापत्तनम है। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बारह लिखा है काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? तो काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मृदा है। एक और याद रखिए, काली कपासी मृदा के नाम से भी जाना जाता है इसको, क्योंकि इस पर कपास की खेती अधिक मात्रा में होता है, इसलिए इसको काली कपासी मृदा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तेरह। तेरह नंबर प्रश्न लिखा है कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? पूछा क्या है, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ अड़सठ में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में जो कन्वेंशन हुआ है उसको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीकी कन्वेंशन, ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौदह। चौदह लिखा है प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? तो ये जो बनता है किससे? तो ये बनता है जिप्सम से। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह। पंद्रह नंबर लिखा है कि निम्नांकित में निम्नांकित में किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक राज, राज्य उड़ीसा है? यानी कि बताना है कि कौन से खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है उड़ीसा है। तो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य किसका है? मैग्नीज का। मैग्नीज सबसे अधिक मात्रा में उड़ीसा में उत्पादन होता है, भारत की बात किया जाए तो। नेक्स्ट प्रश्न की ओर देख बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सोलह। सोलह में लिखा है कि भारत में तांबा का कुल भंडार कितना है? भारत में तांबा का कुल भंडार कितना है? तो एक सौ पच्चीस करोड़ टन है। एक सौ पच्चीस crore ton. Right answer option B होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह। सत्रह नंबर प्रश्न लिखा है कि एल्युमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है? एल्युमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है? तो इसका तो आप लोग भली भांति जानते हैं, कमेंट करके तुरंत बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बॉक्साइट की आवश्यकता पड़ता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या अठारह। अठारह लिखा है कि इनमें से कौन लौहयुक्त खनिज का उदाहरण है? बताना क्या है, लौहयुक्त खनिज का उदाहरण बताना है, यानी कि लोहा से युक्त खनिज, लौहयुक्त खनिज का उदाहरण कौन सा है? आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैग्नीज। मैग्नीज में लोहा लोहा की मात्रा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन सा है? तो मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन जो है एंड्रीन है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, बीस नंबर प्रश्न लिखा है कि समुद्री क्षेत्र में राजनीतिक सीमा के कितनी किलोमीटर क्षेत्र तक संपदा निहित होती है, यानी कि किसी देश की कितने किलोमीटर तक संपदा निहित होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर, उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर यानी डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इक्कीस। इक्कीस नंबर जो प्रश्न लिखा है कि बिजली के बल्ब के फिलामेंट बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? तो जो बिजली का बल्ब का फिलामेंट होता है तो फिलामेंट बनाने में किसका उपयोग होता है? टंगस्टन का उपयोग किया जाता है। ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बाईस लिखा है कि वनस्पति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार कितना है? वनस्पति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार बताना है, ठीक है। भारत में वन का विस्तार कितना है तो आप लोगों को पता है तो कमेंट करके बताइए फटाफट, अगर नहीं पता है तो सब्र रखिए और जानिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तेईस लिखा है कि किस खनिज में भारत सुसंपन्न है? कौन से खनिज में भारत जो है सुसंपन्न है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि लोहा में भारत जो है सुसंपन्न है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न है कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है? अभी हमने बताया कि काली कपासी मृदा किसको बोला जाता है, तो आप लोग जल्द से कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, काली मृदा के नाम से इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पच्चीस नंबर लिखा है कि उत्तराखंड का कोडरमा किस खनिज से के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? उत्तराखंड का कोडरमा किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो कोडरमा में सबसे अधिक मात्रा में क्या है, किसका उत्पादन किया जाता है? तो अभ्रक का उत्पादन किया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छब्बीस लिखा है कि यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल कौन सा है? तो जादूगोड़ा जो है यूरेनियम का सबसे प्रमुख उत्पादक स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर लिखा है कि उड़ीसा किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक है? उड़ीसा किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अट्ठाईस लिखा है संविधान की धारा इक्कीस का संबंध है। संविधान की धारा इक्कीस का संबंध किससे है ये बताना है। प्रश्न पूछा है कि संविधान की धारा धारा इक्कीस का संबंध किससे है? वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से, मृदा संरक्षण से, जल संसाधन संरक्षण से, खनिज संपदा संरक्षण से। इसका आंसर तो आप लोग कमेंट करके ही बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उनतीस, उनतीस नंबर प्रश्न लिखा है कि बिहार झारखंड में देश का कितना प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन होता है? बिहार और झारखंड में देश के कितना प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इसके बाद तीस नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीस नंबर प्रश्न है प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, तो कौन सा प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो ये विद्युत प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस। इकतीस नंबर लिखा है कि भारत के किस भूगर्भिक समूह में कोयला पाया जाता है? भारत के किस भूगर्भिक भूगर्भिक समूह में कोयला पाया जाता है? तो ये जो है गोंडवाना समूह में कोयला पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस लिखा है कि निम्न कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ है? निम्न में कौन सी मिट्टी जो है सर्वाधिक उपजाऊ होती है? तो सर, सबसे उपजाऊ मिट्टी जो होती है जलोढ़ मिट्टी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस। तैंतीस नंबर प्रश्न लिखा है कि गोवा के संगयुम में कौन खनिज पाया जाता है? गोवा के संगयुम में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो उसमें जो पाया जाने वाला खनिज है लोहा है, लोहा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस। चौंतीस नंबर प्रश्न लिखा है कि भारत, भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की संभावनाएं हैं? यानी भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा की विकास की संभावनाएं हैं? तो ये जो है संभावना जो है राजस्थान में है। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पैंतीस लिखा है कि बादाम पहाड़ किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो बादाम पहाड़ लौह अयस्क खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छत्तीस। छत्तीस लिखा है भारत के किस खनिज में वन का सबसे अधिक विस्तार है? भारत के किस खनिज में वन का सबसे, किस राज्य में पूछा है, भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में वन का सबसे अधिक विस्तार है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस लिखा है कि ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन सा है? पूछा गया है क्वेश्चन, गैर पारंपरिक स्रोत की बात किया गया तो इस पे ध्यान देना है। गैर पारंपरिक स्रोत जो होता है ये विद्युत होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस लिखा है कि निम्न इनमें से कौन मैग्नीज का महत्वपूर्ण उत्पादक नहीं है? कौन मैग्नीज का महत्वपूर्ण उत्पादक नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या उनतालीस लिखा है कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को कहते हैं। तो जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? जल्दी से कमेंट करके बताइए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए बहुत ही अच्छा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस नंबर प्रश्न लिखा है ज्वारीय तरंग, ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादक हेतु मात्रा में अधिक अनुकूल परिस्थितियाँ कहाँ पाई जाती है? मात्रा में अधिक अनुकूल परिस्थितियाँ कहाँ पाई जाती है? तो ये जो पाया जाता है खंभात की खाड़ी में पाया जाता है। बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस नंबर लिखा है कि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना, यानी दक्षिण भारत के सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना का नाम बताना है। तो सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना जो है दक्षिण भारत की, ये जो है तुंगभद्रा है। कौन सा है? तुंगभद्रा। ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बयालीस लिखा है कि डाकू की अर्थव्यवस्था का संबंध है, यानी डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध किससे है? तो जो डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध है ये संसाधन के विदोहन से होता है। वो संसाधन की रक्षा नहीं करता है बल्कि संसाधन का विदोहन कर देता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। तैंतालीस लिखा है कि काला लोहा किसे कहा जाता है? काला लोहा किसे कहा जाता है ये बताना है। तो आप लोगों को अगर पता है आंसर तो कमेंट करके बताइए कि काला लोहा के नाम से किसे जाना जाता है। तो काला लोहा के नाम से जाना जाता है मैग्नेटाइट को। किसको जाना जाता है? मैग्नेटाइट को काला लोहा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौवालीस लिखा है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न पैंतालीस, पैंतालीस नंबर लिखा है कि निम्नांकित में किस खनिज का भारत निर्यात नहीं करता है? यानी भारत जो है कौन से खनिज का निर्यात नहीं करता है? तो ये जो है गंधक का निर्यात नहीं करता है। डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। छियालीस लिखा है कि भारत में कोयले का सर्वप्रमुख सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य है। भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य जो है झारखंड है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सैंतालीस लिखा है कि मैग्नीज का निर्यात इनमें से किस बंदरगाह से नहीं किया जाता है? यानी मैग्नीज का निर्यात बताना है किस बंदरगाह से नहीं किया जाता है। नहीं पे ध्यान देना है बालकों, ठीक है। नहीं पर अगर ध्यान नहीं दिए तो आंसर गलत हो सकता है, इसलिए नहीं पे ध्यान देना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मंगलोर से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस लिखा है कि टेक्सॉल का उपयोग होता है। टेक्सॉल का उपयोग बताना है किसमें होता है? तो टेक्सॉल का जो उपयोग होता है कैंसर के बीमारी में किया जाता है। सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उनचास, उनचास में लिखा है कि वर्ष 2000 में देश में मैग्नीज का कितना उत्पादन हुआ? ये बताना है कि 2000 में मैग्नीज का कुल उत्पादन कितना हुआ था। तो ये जो उत्पादन हुआ था 15.5 लाख टन उत्पादन हुआ था, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास लिखा है कि सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? सर्वोत्तम कोयले का प्रकार बताना है। तो सर्वोत्तम कोयले का प्रकार जो है एंथ्रासाइट होता है, जिसमें कार्बन की मात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, इक्यावन लिखा है कि देश में मैग्नीज का कुल भंडार कितना है। अब बताना है कि देश में मैग्नीज का कुल भंडार कितना है। तो सोलह सौ सत्तर लाख टन मैग्नीज का कुल भंडार है। सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बावन लिखा है कि विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है। पूरे विश्व की बताना है कितनी प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोलह प्रतिशत। और नए जनगणना के अनुसार तो भारत सबसे आगे निकल चुका है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन नंबर प्रश्न लिखा है कि कोयला किस प्रकार का संसाधन है? कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अनवीकरणीय संसाधन है। आप लोग जान लीजिए कि नवीकरणीय और अनवीकरणीय होता क्या है। अनवीकरणीय का मतलब होता है कि जिसका उपयोग करने के बाद दोबारा से प्राप्त नहीं किया जा सकता है उसको अनवीकरणीय कहते हैं। और नवीकरणीय का मतलब होता है जिसको उपयोग करने के बाद फिर दोबारा से प्राप्त किया जा सकता है उसको नवीकरणीय कहते हैं। ध्यान रहेगा, तो कोयला समाप्त हो जाएगा तो फिर उसको बनाया नहीं जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौवन लिखा है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो खनिज तेल का विशाल भंडार वाला राज्य है जो है असम है। कौन सा है? असम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन लिखा है कि सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो सौर ऊर्जा क्या है? उपयोग होता है लेकिन पुनः इसको प्राप्त किया जा सकता है, यानी पुनः पूर्तियोग इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसका राइट आंसर लगा लेना ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन लिखा है कि तटरेखा से कितने किलोमीटर क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाते हैं? यानी तटरेखा से कितने किलोमीटर का क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाते हैं? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को याद तो होना ही चाहिए, कमेंट करके बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए और बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो सौ एन एम होता है, दो सौ नॉटिकल माइल इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छप छप्पन के बाद संतावन। संतावन लिखा है कि पेट्रोलियम किस प्रकार का संसाधन है? पेट्रोलियम जो है किस प्रकार का संसाधन है? तो आप लोग ये बताइए कि पेट्रोलियम का उपयोग करने के बाद उसको पुनः बनाया जा सकता है कि नहीं बनाया जा सकता है? इतना आप लोग बता दीजिए कमेंट करके। अगर नहीं बनाया जा सकता है उपयोग करने के बाद तो इसका राइट आंसर आप लोग क्या लगाइएगा? अनवीकरणीय संसाधन लगाइएगा, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अंठावन। अंठावन लिखा है कि ताप ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है, यानी ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आप लोग लगा दीजिएगा, कौन सा? बरौनी लगा दीजिएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनसठ। उनसठ लिखा है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण जो है अधिक सिंचाई है, अधिक सिंचाई के कारण भूमि निम्नीकरण हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ। साठ लिखा है कि एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार, एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में बीस सौ में कितने हेक्टेयर भूमि वन का विस्तार था? तो इसका राइट आंसर यदि आपको पता है तो कमेंट करिए, नहीं पता है तो हम बता रहे हैं चार अरब हेक्टेयर। इसका राइट आंसर क्या होगा? चार अरब हेक्टेयर। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इकसठ, इकसठ लिखा है कि भारत में लगभग कितने करोड़ हेक्टेयर भूमि का क्षरण हो चुका है। क्षरण का मतलब क्या होता है? क्षरण का मतलब होता है कि कटाव हो चुका है। कितने हेक्टेयर भूमि का कटाव हो चुका है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह करोड़ हेक्टेयर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बासठ लिखा है कि देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और परीक्षा में ये पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछा गया है। तो भारत का मंदिर कहने वाले व्यक्ति का नाम है पंडित नेहरू। कौन बोले थे? पंडित नेहरू बोले थे। डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरसठ लिखा है कि भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो आप लोगों को पता ही होगा, इसका राइट आंसर सी होगा, सतलज नदी पे अवस्थित है। चौसठ नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौसठ नंबर लिखा है कि कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है? कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है? तो छियानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, पैंसठ लिखा है कि बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आर्सेनिक से बढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छाछठ, छाछठ नंबर लिखा है कि प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? तो पैंसठ प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सड़सठ लिखा है प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? तो पेट्रोलियम के साथ प्राकृतिक गैस पाया जाता है। बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अड़सठ लिखा है निम्न में से कौन बिहार की प्रमुख नदी घाटी परियोजना है? कौन बिहार की प्रमुख नदी घाटी परियोजना है? तो बिहार की बात किया गया है, ध्यान रखिएगा। तो बिहार की बात किया गया है तो बिहार की कौन है? तो सोन नदी घाटी परियोजना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या उनहत्तर, उनहत्तर नंबर लिखा है कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह है। एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तारापुर। एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर ऑप्शन में तारापुर दिखाई दे तो बिना पूछे उसको टिक लगा सकते हैं, क्योंकि निन्यानवे परसेंट चांस होता है कि वही आंसर होगा। ध्यान रखिएगा इस बात को। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सत्तर लिखा है कि भारत में दो हज़ार एक में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है? यानी कि दो हज़ार एक के जनगणना के अनुसार बताना है कि भारत में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस पॉइंट टू सेवन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इकहत्तर। इकहत्तर में लिखा है कि वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को वर्गीकृत किया गया है। तो वनों को वर्गीकृत कितने वर्ग भागों में किया गया है? तो इसको पांच वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बहत्तर। बहत्तर लिखा है कि भारत की राष्ट्रीय पक्षी, बहुत ही आसा, आसान सा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करके बताइए भारत की राष्ट्रीय पक्षी क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मयूर। सी राइट आंसर हो जाएगा। मयूर का मतलब क्या होता है? मोर होता है। मयूर का मतलब मोर, यानी कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? मोर है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तिरसठ तिहत्तर। तिहत्तर नंबर प्रश्न लिखा कि इनमें से कौन ऐसा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए घड़ियाल। घड़ियाल ऐसा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है, भारत के अलावा और कहीं नहीं पाया जाता है। डॉल्फिन जो है नेपाल और पाकिस्तान में भी पाया जाता है, बाकी सब अन्य देशों में भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौहत्तर। चौहत्तर लिखा है कि निम्न में से कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? तो लौह अयस्क का प्रकार की बात किया गया है तो बिटुमिनस, एंथ्रासाइट, हेमेटाइट, इनमें से कोई नहीं। तो बिटुमिनस और एंथ्रासाइट जो हो गया ये किसका प्रकार है? कोयला का प्रकार हो गया। और हेमेटाइट जो हो गया लौह अयस्क का प्रकार हो गया। सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, पचहत्तर लिखा है कि छत्तीसगढ़ भारत का कितना प्रतिशत लौह अयस्क उत्पादन करता है? यानी छत्तीसगढ़ जो है भारत का कितना प्रतिशत लौह अयस्क का उत्पादन करता है? तो तीस प्रतिशत लौह अयस्क का उत्पादन करता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छिहत्तर लिखा है कि एक टन इस्पात बनाने में कितने मैग्नीज उपयोग किया जाता है? यानी एक टन इस्पात को बनाने में कितना मैग्नीज का उपयोग किया जाता है? तो दस किलोग्राम मैग्नीज का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सतहत्तर। सतहत्तर नंबर लिखा है कि भारत में किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था? तो आप लोग इसका आंसर कमेंट करके बताइए। तो अभी हमने बताया था कि ऑप्शन में जो दिखेगा क्या दिखेगा? तारापुर दिखेगा, तो वही राइट आंसर होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अठहत्तर लिखा है कि ऊर्जा का कौन सा ऊर्जा का स्रोत अनवीकरणीय है? यानी बताना है इसमें से अनवीकरणीय कौन सा है। तो इस प्रश्न को आप लोग पहले भी देख चुके हैं, ये जो ऑप्शन दिया है वो प्रश्न था, तो आप लोग कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अनवीकरणीय की बात किया गया है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कोयला हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 79 लिखा है कि गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण हुआ था। यानी गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कितना वर्ष पहले हुआ था, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो 20 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था, ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अस्सी। अस्सी नंबर प्रश्न लिखा है कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? तो मुंबई हाई क्या होता है? तेल शोधक कारखाना है तो प्रसिद्ध है, यहाँ पे तेल निकाला जाता है।
तो ये था आज का 80 महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पे जुड़ना चाहते हैं तो Best of Education टाइप करें, इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो Prince of India 2.0 टाइप कर सकते हैं, या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, हमसे जुड़-, जुड़िए। अगर ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, धन्यवाद।